दोस्तों, जब प्रतिबंध लगता है, जब हम पे प्रतिबंध लगाए जाते हैं तो फिल्म की शूटिंग कैसे करें, आइए इस वीडियो में हम जानते हैं। दोस्तों, ये कहना बड़ा ही आसान है कि आ, हम फिल्म क्यों बनाएं, या हमारे पास कोई आ, साधन नहीं है, या कुछ लोग होते हैं जो क्रिप करते हैं, बात बात पे रोते हैं कि हमारे पास ये कैमरा नहीं है, हमारे पास ये टेक्नोलॉजी नहीं है, अगर हमें ये मिल जाएगा तो हम ये बना देंगे, अगर हमें वो मिल जाएगा तो ये हो जाएगा। इस तरह के लोग बहुत सारे हैं हमारे बीच में जो आ, फिल्म तो बनाना चाहते हैं लेकिन कोई पहल नहीं उठाते, या जो कुछ भी उनके पास है उसके आसपास अपने आसपास नहीं देखते क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल हैं ऑलरेडी, या क्या-क्या वो, वो ऑलरेडी प्रिविलेज्ड हैं कि इन चीज़ों का उनके पास, you know, ये सारी चीज़ें उनके पास हैं। इन चीज़ों को लोग ना सोचते हुए हमेशा ये सोचते हैं कि काश हमें एक चीज़ और मिल जाए तो हम ये कर देंगे। ऐसी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं आपका ध्यान लेना ले जाना चाहूँगा एक बहुत ही मशहूर Iranian filmmaker जिनका नाम है Jafar Panahi. नो Jafar Panahi दोस्तों, आ, हम सभी जानते हैं एक बहुत ही महान filmmaker हैं, उन्होंने काफ़ी अच्छी अच्छी फिल्में बनाई हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली 2010 में उन पर आ, सरकार विरोधी प्रचार करने के लिए और उनकी फिल्म के द्वारा you know राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरे में डालने के लिए उन पे प्रतिबंध लगा दिया गया था। 20 साल का, 20 साल तक का प्रतिबंध 2010 में लगा दिया गया Jafar Panahi के ऊपर, और अगले 20 साल तक वो ना तो कोई फिल्म बना सकते हैं और ना ही वो अपने देश को छोड़ करके किसी और देश में ट्रैवल कर सकते हैं। तो लेकिन इसके अलावा Jafar Panahi का जो पैशन था filmmaking का, वो हम सबको पता है कि किस तरह से उन्होंने अपने रिस्ट्रिक्शंस में रहते हुए भी फिल्म्स को बनाना जारी रखा। आ, उनके उन्होंने जितने लोगों ने उनको कॉर्नर किया, जितने लोगों ने उनको साइडलाइन किया, उन्होंने उसको एज एन अपॉर्चुनिटी लेकर के कुछ ऐसा काम करके दिखाया जो शायद हमारी कल्पना से भी परे है। आ, एक ऐसी ही फिल्म थी दोस्तों जिसका नाम था this is not a film, जो उन्होंने गृह गिरफ्त में रहते हुए, उनको house-arrest कर लिया गया था, उनको घर के बाहर पहरा था, वो घर से बाहर नहीं जा सकते थे। उन्होंने घर में रहते हुए this is not a film करके एक फिल्म बनाई, जो कि एटी फिफ्थ जो Academy Awards हुए थे सन 2012 में, उसमें उनकी फिल्म टॉप 15 में डॉक्यूमेंट्री फीचर की कैटेगरी में भी दिखाई गई थी, शॉर्टलिस्ट की गई थी। इस फिल्म को आ, उन्होंने क्या बनाया, उन्होंने अपने घर में जब इसको शूट किया, उन्होंने एक बेसिकली वो फिल्म नहीं है लेकिन वो फिल्म बनाने का एक तरीका है जो उन्होंने उसमें डिस्प्ले किया है। और इस फिल्म को उन्होंने एक USB stick में डाल करके आ, आ, एक केक ऑर्डर किया, फिर उस केक के अंदर उस USB stick को हाइड किया, फिर वो केक को अपने देश से बाहर भेजा और उनकी फिल्म Cannes तक पहुंच गई। और वहाँ पे फिर उसने काफ़ी उसको काफ़ी प्रोत्साहन भी मिला, काफ़ी प्रशंसा हुई इस फिल्म की। इसी तरह से Jafar Panahi ने एक और एक्सपेरिमेंट किया जिसका नाम था फिल्म का Taxi Tehran.
Taxi Tehran जो फिल्म है दोस्तों, जैसे अब्बास कियारोस्तमी जो एक और Iranian filmmaker हैं, उन्होंने एक फिल्म बनाई थी टेस्ट ऑफ चेरी, या एक और फिल्म थी उनकी सन 2002 में आई थी टेन। ये दोनों ही फिल्मों में जिस तरह से उन्होंने ईरान को, जो जो Tehran है, जो ईरान की कैपिटल है Tehran, Tehran को जिस तरह से पोर्ट्रे किया है, जिस तरह से वो शहर किस तरह से, शहर भी एक अपने आप में एक पूरा किरदार है उनकी फिल्मों में। इसी नक्शे कदम पर चलते हुए Jafar Panahi ने भी आ, फिल्म Taxi Tehran में उन्होंने एक टेक्निक अडॉप्ट करी जो कि बड़ी ही हमें काफ़ी कुछ सिखाती है। जैसा हम लोग जानते हैं guerrilla film making, guerrilla film making का मतलब कि आप पब्लिक प्लेस में जा कर के या ऐसी जगहों पे जा कर के जहाँ पे शूटिंग अलाउड नहीं है या जहाँ पे शूटिंग करना थोड़ा मुश्किल है, वहाँ पे आप छुपा हुआ कैमरा लगा करके अगर आप कुछ शूट कर लेते हैं और कुछ ऐसे सीन्स निकाल लेते हैं ताकि वहाँ के लोगों को भी पता नहीं चलता कि शूटिंग हो गई और आप एक शूट भी कर लेते हैं, एक छोटा मोटा शॉर्ट फिल्म या फीचर फिल्म। उसी तरह से Jafar Panahi ने क्या किया, उन्होंने एक टैक्सी ली और अपने आप को प्रिटेंड किया कि वो एक share taxi driver हैं और अपनी कार में उन्होंने तीन कैमरे लगाए अलग अलग जगहों पे और पूरे शहर में वो कार चलाई एक जगह से दूसरी जगह और कई पैसेंजर्स को उन्होंने लिफ्ट दी। और जो जो पैसेंजर्स आते जाते हैं, जैसे कि उसमें एक ह्यूमन राइट्स की लॉयर होती है, एक एक आदमी होता है जिसका एक्सीडेंट हो जाता है और उसको हॉस्पिटल लेके जाना होता है, तो रास्ते में Jafar Panahi अपना ही मोबाइल उसको देते हैं और उसमें उसकी वसीयत रिकॉर्ड होती है क्योंकि उसको लगता है कि शायद वो मरने वाला है। इसी तरह से Jafar Panahi की नीस जो है हना, वो भी स्कूल से उसको पिक करते हैं जफ़र, और वो बताती कि उसको भी एक शॉर्ट फिल्म बनाने का असाइनमेंट मिला है जो कि डिस्ट्रीब्यूटेबल हो, जो कि डिस्ट्रीब्यूट की जा सके अच्छी शॉर्ट फिल्म। और हम देखते हैं कि वो रास्ते में एक रैक पिकर है, एक लड़का जो कि कूड़ा उठा रहा है, और वो एक कपल होता है जिसकी शादी हुई होती है, उनका बटुआ गिर जाता है और वो वो लड़का जो है उस बटुए को उठा के जेब में रख रहा होता है, तो ये लड़की उसको शूट कर रही होती है, तो उनके बीच का एक काफ़ी अच्छा कॉन्वर्सेशन होता है वहाँ पे, जिस तरह से दिखाया है। तो कहने का मतलब है कि जो लोग उस गाड़ी के अंदर बैठे हैं उनको ये बात नहीं पता कि फिल्म की शूट हो रहा है या बेसिकली जो भी वो बोल रहे हैं वो कैप्चर हो रहा है कैमरे में। एक DVD bootlegger भी आता है जो कि डीवीडी की you know pirated CDs को इधर उधर बेचता है और वो उनको पहचान भी लेता है Jafar Panahi को। मुझे ये नहीं पता दोस्तों कि आ, ये जितना भी जो कैरेक्टर्स उस कार में आके बैठते हैं, क्या वो staged है, क्या वो पहले से Jafar Panahi को पता है या उनको पता है कि उनकी शूट हो रही है और वो एक्टिंग कर रहे हैं उसकी, ये हमें नहीं कहना, ये कहना मुश्किल है हमारे लिए, क्योंकि इस फिल्म का एंड क्रेडिट्स नहीं आता है दोस्तों। Jafar Panahi ने इस फिल्म को बहुत ही अब्रप्टली एक ही जगह पे काटा था और क्योंकि कई लोगों, क्योंकि इसमें रिस्क फैक्टर भी था, चूँकि आपको मना किया गया है आप फिल्म नहीं बना सकते, आप बैन हैं एक कंट्री में, और वहाँ पे अगर आप कुछ लोगों का नाम आप दे देते हैं तो उन लोगों के लिए भी ख़तरा है, उन लोगों के लिए भी परेशानी का उन्हें सामना करना पड़ सकता है, तो इसलिए उनका किसी क्रेडिट, किसी भी एक्टर का नाम हमें नहीं मिलता, तो हमें नहीं पता कि वो लोग कौन हैं जो लोग उस फिल्म के अंदर हैं।
लेकिन इन सब के बावजूद जो चीज़ फैसिनेट करती है इस फिल्म के बारे में वो ये है कि दोस्तों फिल्म बनाने के लिए आखिर हमें चाहिए क्या। बेसिकली फिल्म अपने आप में कुछ भी नहीं है, एक एक्सपीरियंस है, एक एक आदमी का आ, एक इंटरनल उसका एक कॉन्फ्लिक्ट है जो वो फिल्म के द्वारा, जो वो एक वीडियो के द्वारा दिखाना चाहता है, और वो उसको कितना ज़्यादा you know interesting बना सकता है, कितना ज़्यादा उसको और इंटरटेनिंग बना सकता है, ये एक फिल्म मेकर पे डिपेंड करता है। Jafar Panahi इस चीज़ में मास्टरी रखते हैं और वो जितना हम उनको, जितना भी आ, सरकार उनको, जितना भी लोग उनको रोकते हैं, जितना भी लोग उनको बैन करते हैं, रिस्ट्रिक्शन उन पे डाल डालते हैं, उतना ही वो बेटर और उतना ही बेस्ट वो करते चले जा रहे हैं। I think ये एक बहुत बड़ा आ, हमारे लिए एक सीखने का भी पहलू है, और उन लोगों के लिए खासकर जो लोग हमेशा कहते रहते हैं कि हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास वो नहीं है, मैं उनको सजेस्ट करूंगा कि आप Jafar Panahi जैसे फिल्म मेकर्स को फॉलो करें, उनका पैशन देखें, किस तरह के रिस्ट्रिक्शन है। मेरे ख्याल से इससे बड़ा रिस्ट्रिक्शन किसी आदमी के अंदर नहीं हो सकता कि आ, किसी आदमी पर नहीं हो सकता कि जिसको कंट्री से बाहर ना जाने दिया जाए, जिसको house-arrest कर लिया जाए, जो फिल्म नहीं बना सकता अगले 20 साल तक। इससे बड़ा रिस्ट्रिक्शन दोस्तों क्या होगा? अगर उसके बावजूद Jafar Panahi जैसे लोग फिल्म बना सकते हैं तो I think anybody can make a film. तो प्रतिबंध ज़रूरी भी है, हम आमतौर पे कहते हैं प्रतिबंध गलत है, बट प्रतिबंध कई बार आ, हमें अलाउ करता है कि हम आ, अपने लिमिटेशंस में किस तरह से काम करें, हमारे आसपास की जो चीज़ें हैं उनको कैसे सिनेमा में यूज़ करें। और सिनेमा समाज का दर्पण है, सिनेमा हमारे आसपास की चीज़ों को हम किस तरह से दिखाते हैं, यही सिनेमा है। सिनेमा की कोई फिक्स्ड डेफिनेशन दोस्तों नहीं है। मेरे हिसाब से सिनेमा लाइफ है और जो हम चारों तरफ देखते हैं हम उसी तरह से सिनेमा में उसको डाल के दिखा सकते हैं। तो दोस्तों ये था एक बहुत ही ज़रूरी टिप कह सकते हैं आप, या Jafar Panahi के बारे में एक इन्फॉर्मेशन शायद आप लोगों को जानकारी मिली होगी उनके बारे में। और कोशिश करिए आप Jafar Panahi की और भी फिल्म्स देखें, जैसे वाइट बैलून देखिए, आप उनकी ऑफ साइड देखिए, आप उनकी this is not a film and of of course Taxi Tehran, इस तरह की जितनी भी फिल्में आप देख सकते हैं। और जो उनका ख़ास बात है कि वो आम लोगों को लेकर के फिल्म बनाते हैं, वो बहुत ज़्यादा उनकी फिल्में बहुत बड़े कॉन्फ्लिक्ट्स पे काम नहीं करती हैं, छोटे-छोटे लाइफ की जो चीज़ें हैं उनको वो ज़्यादा you know place करते हैं अपनी फिल्म के अंदर और उन्हें बहुत ही you know honestly portray करते हैं। कैरेक्टर्स बहुत ही अच्छे होते हैं उनके, uh, और कहीं ना कहीं हमें लाइफ का एक झलक दिखता है उनकी हर फिल्म में। तो दोस्तों इसी तरह के ढेरों टिप्स और इन्फॉर्मेशन हम आपको समय-समय पर देते रहते हैं और कोशिश करिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको पसंद आया ये वीडियो, और अपने दोस्तों को भी बताएं, उनको भी बोले सब्सक्राइब करने को, ताकि हम आपको हर हफ्ते, हर दिन, हर दूसरे दिन आके कुछ ना कुछ नया कंटेंट देते रहें जो कि एक्सक्लूसिव होगा और जो कि आपके काम आएगा। आप भी फिल्म बना सकते हैं। हमारे इस तरह के ढेरों क्लासेस हैं, हमारे ऐसी ढेरों you know videos हैं जिनसे आप काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में भी आप देख सकते हैं एक वीडियो लिंक होगा, आप उसको फॉरवर्ड फॉलो कर सकते हैं। आप वेबसाइट हमारी देख सकते हैं W W W dot learn film online dot com पर जाके आप भी अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, आप भी वहाँ पे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। सो, अगले वीडियो के लिए इंतज़ार करिए, जल्दी मिलेंगे। Till then bye.